खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट उसने जब शक्ति को चुना तो दुर्गा हो गई सतीत्व को चुना तो सीता हो गई जब बातसल्यों को चुआ तो मर्यम हो गई जब सेवा को जिया तो टेरिसा हो गई प्रेम ने जिसे राधा बना दिया भक्ती ने जिसे मीरा बना दिया जिसके बिना फीका है ये संसार जो श्रिष्टी है, प्रकती है, सर्जना का पर्या है वो बहन है, बेटी है, प्रियसी है, प्रियतमा है, सांज है और पत्नी भी वो मा है, हाँ वो मा है आज मदस डे पर हम नमन कर रहे हैं मा के उसी रूप को जो कोरोना की महामारी में अपने आचल में जीवन को च्छाव दे रही है कभी एप्रेंट पहन कर, कभी बर्दी पहन कर तो कभी किसी ना किसी रूप में लोगों की मदद करके लोगडाउन में जहां दुनिया थमी सी है जहां रुका सा आसमान है धर्ती पर मौत मनरा रही है ऐसे में धारा का उधार और इंसानियत का बेडा पार लगाने के लिए कई देवदोतों ने मौर्चा सम्हाल रखा है संकट पूरी आबादी के सिर पर मनरा रही है ऐसे में आधियाबादी से माउने कमर कसली है घर की चोहदी के भीतर रहकर खुद की जान बचाने वालों को दुश्वारिया ना हो इसके लिए कई शिता माउने सिर पर कफन बांध लिया है माउने मौर्चा सम्हाल लिया है कि अब घर दिवारों के भीतर नहीं रहा वसुदेव कुटमबकम हो गया है वो दिन कपके लच चुके हैं जब चूले चौके में ही चार दिन के जन्दगी दुआ हो जाया करती थी आज मा पिता की तरह घर के बाहर का भार उठाती है मा बेहन, बेटी, दोस का किरदार निभाती है एक तो कोरोना इस वक्त चल रहा है जिसकी वज़े से महिलाएं इसमें अपनी तरीके से यहां पर भागीदारी निभा रही है ऐसे में हम आज पुलिस कर्मियों की बात कर रहे हैं उन महिलाओं की जो अपनी ड्यूटी तो निभाई रही है देश के लिए जो फर्ज निभा रही है साथ में अपनी वो क्यूंकि खुद भी मा हैं और अपने बचों का भी ध्यान रख रही है परिवार का भी ध्यान रख रही है ऐसे में मदर्स डे में हम ऐसी महिलाओं को सलाम कर रहे हैं इसी महिलाओं को नमन कर रहे हैं उनसे हम बात भी करते हैं इस वक्त हम बातचीत करते हैं इस्पेक्टर हमाई साथ जोड़ चुकी हैं पुलिस सद्धिकारी हैं चलिए बात करते हैं उनसे मैं बहुत स्वागत है हमारे साथ हुआ देखो मैं एक समाज में बहुत नजदीकी से काम कर रही हूँ, आप जैसी बहनों के साथ में कोई मा भी है, कोई बहन भी है, कोई बेटी भी है, उसके साथ मैं भी किसी की मा हूँ, मेरे पास भी दो बच्चे हैं, जो जुड़वा है, जो भी छोटे हैं, और मैं समयती हूँ, जैसे मेरे बच्चे हैं, मैं भी किसी की मा ये समाज में मेरा एक परिवार है, न उसमें उसी तरीके से काम करना चाहती हूं और कर भी रही हूं, जितना मैं कोशिस कर रही हूं इस करोना काल में, कभी-कभी देखती हूं, sucking a good daymaid कोли journey, मैं 강षिये मेरा हर्दय बहुत एकदम ऐसे चोट पहुचती है, जैसे अपने एक ब बोल दो हैं जो उनको एकदम संतुष्ट कर सकते हैं उन सब दो का इस्तमाल करके मैं सोचती हूं कि उनकी समश्याओं का कम जादा नहीं तो थोड़ा सा निदान कर सको मौके पे खड़ा हो करके जो आज कल गरीब माता बहने हैं और भाई बंदू उनके साथ में जो प्लैन करक करते हैं रही समाज में आज जो महोल चलना है बहुत बड़ा एक इतनी बड़ी समश्या फोरे वीश sticking के सामने है वह चाहिए उसमें हम भी हैं आप भी हैं कि हम सब लोग मिलकर कि इस करोना वाली देश खतरे में है, संकट काल है, तुक्हा की, ओड करमाएं, पुलिसिंक का जंमा भी सम्हाल रही हैं. धूफो या बारिश, आधी या तूफान और ओले भी इनके हॉसले को डिगा नहीं पाते. चलिए कुछ हमाय साथ पुलिस अधिकारी भी है और उनसे और भी है पुलिस उनसे भी पूछेंगे कि वो अपने मदर को क्या मैसेज देना चाहेंगे लेकिन फर्ज के आगे कुछ दुख नहीं है अब कभी लगता तो है कि हाँ जाएं मिलें और.. लगता तो है लेकिन ये फर्ज के आगे कुछ नहीं है गर से बाहर की जिम्मेदारी निभाने निकली इन माओं का जीवन जितना मुश्किल दिखता है ये कठिन उससे कही जादा है खास और पर कोरोना काल में ऐसे में जबकि देश लॉकडाउन है इनकी ड्यूटी लगाता जारी है जब हम अपने घरों में अपने परिवार के साथ एसी में बैठे होते हैं तब इन माओं को अपना फर्ज दिंभाने आना होता है अपना घर अपना परिवार पीछे छोड़ कर मैं अपनी ममा से पांच-छे महिने से नहीं मिले हूँ अगर सबकुछ ठीक हो जाता है तो जल्दी मिल जाएंगे बस इसी की कोशी से सभी पुलिसवालों की और सभी स्वास्तकरमियों की और सफाई करमियों की सभी इसमें लगे हुए हैं और मीडिया करमियों का अभी पर आम से करो और हमारी में बें इंस्पेक्टर में बहुत अच्छी हैं तो हमें ऐसा को भी फीली नहीं होता कि हम घर से अलग रहे हैं मैं इसके लिए तो बस बहुत कुछ कहना चाहते हूं वैसे फॉन पे बात होती रहती है और सबसे बड़ी मातों हमारी यहीं पर मौजूद हैं, वो हमें अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यार करती है। पर मात्र दिवस पर आपने तमाम महिलाओं को बड़े से बड़ा कीरती मान बनाते देखा, सुना और पढ़ा होगा। जिनके बुलन इरादो की बुन्याद उन्हें मुकदर का सिकंदर बनाती है। तो इस वक्त हमाई साथ जोड़ चुकी हैं, सुवर्णा राज, जो इंटरनाशनल पेरा एथलिट हैं, उनसे बात करते हैं। बहुत सुभागत है मैं हमाई साथ जोड़ने के लिए। सबसे पहले मदरस्टेइ पर आपको भी बढ़ाएं क्योंकि आप भी एक माह हैं। और सबसे पहले मैं आपकी पूरा जो अब तक कैसे आपने पूरी शुरुवात करी। कैसे आप इस मुकाम तब पहुची और ऐसे दौर में। थैंक यू सो मच। देखे जब बचपन में दो साल की उमर में पोलियो हुआ तो एक फैंबली भी जो थी वो बिल्कुल सदमे में आ चुकती। तक क्यूंकि लड़की अगर विकलांग हो जाती है, लड़का और इक बच्चे से बचलांग हो जाता है क्या ना कहीं आपको बहुत स्टूगल करना पड़ा बचपन शेके कई बार पहले पढ़ाई नहीं हो पाती थी इतनी अच्छी पहली स्कूल एकसेसेबल नहीं थे तो बचपन में मुझे आज भी याद है मुझे होस्टेल में रह रहे है कि जिंदेगी अपना टैन तक का सफर पूरा करना पड़ा ताकि कोई ले जाए कोई लाए तो होस्टेल म में रहते हो चार दिवारी के अंदर और आप अचानक चार दिवारी के बाहर आते हो तो बहुत मुश्टी होती है है करने में फिर, थर, मुझे जू फ्रेंसर कलता वह बहुत अच्छा बिला तो मेरे बाहर निकाल 59 बताई कि हां تم सीने मा भी जा सकते हो तुम गार डर्से कर पर भी घूम सकते हो पहले हमें यह लगता था अगर हम भार निकलते तो नहीं हमें ऐसे देख रहा है कोई कि हम अलग नजर से देख रहा है या फिर वो वर्ड होते थे आरे हाय बिचारी कितनी सुंदर भगवान ने ऐसे कर दिया पतानी शादी होगी या नहीं होगी और यह मेरी ममी जो है नहीं वूब बड़ी उसमें रहती थी उनको भी लगता था पतानी शादी होगी तो वो हमेशा पंडित को दिखाते फिर ते थे कि पतानी इसकी शादी कैसी होती तो अचानक से एक पंडित बड़ा अच्छा मिल गया था उसने जरूर बोला था मंमी को कि न जिसे मम्मी थी, डाटती थी, पिटती थी, तो पता नहीं ऐसा लगता था है, कितना डाटती है, कितना डाटती है, लेकिन आज हम मम्मी बने हैं, तो हमें पता है कि डाटना पड़ता है, चाहे कुछ भी हो, अगर अच्छे संसकार लाने हैं, अच्छी शिक्षा उनको देनी ह सुवर्णा राज के चिंताए भले ही आपको सामान ने लगे भले ही आपको ये मामूली लगे लेकिन क्या होगा आपका नजरिया जब आपको पता चले कि सुवर्णा के दोनों पैर काम नहीं करते क्या कहेंगे ये जानकर कि सुवर्णा के पैरों में पूल्यों है तरहには शादी के बद स्टार्टियते हैं। मैं स्पोर्टेस में बच्पन से ही हूँ, मैं होस्टेल लाइज से ही, 50 या शिक्स में तब सर्णी थी disproportionately नाशनल लेबल की अट्लीट तब सर्णख़ हूँ, में भी आगे होती थी, मैं स्पोर्ट्स में सबसे आगे होती थी, तो ये चीज़े चलती रही मेरे लाइफ में और इन सब चीज़ों से मुझे आज ही मुकाम हासिल हुआ है, देखे, मेरे पास एक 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 जामपल है, जो बच्पन से हम सुनते आ रहे हैं, उस एक्जामपल में चिलिया जो होती है, चिलिया का घोसला अगर किसी ने देखा होगा, तो वो घोसला हम एक मशीन भी बनाए ना तब भी नहीं बन पाएगा, हम अपनी दस उंगली भी यूज करें तब भी नहीं बन पाएगा और वो घोसला सिर्फ अपनी चोस से बनाती है तो वो इतना प्यारा खोसला होता है तो वो एक कविता भी है इसके उपर मराठी में है वो तो उसमें लिखा गया है कि उसकी सिर्फ इतनी चीज चोज से अगर वो इतना प्यारा आशियाना बना लेती है तो हमापस तो दोनों हाथ, दस उंगली, दो पैर और इतना अच्छा दिया है तो मुझे लगता है कि नतिंग इस इंपॉसिबल, मतलब आवर चीज वो है जो हम कर सकते है बस वह हमारी mentality पर depend करता है कि हम क्या करना चाहते है और हम क्या करना नहीं चाहते तो चाहे फिर परिस्तिती कैसी भी हो, चाहे आप फिजीकली चैलेंज हो या नहीं हो, देखो कही ना कही हो जाता है ना कि वो वीलचर पे है, अरे हाँ ठीक है हम वीलचर पे है, लेकिन आप हमारे लिए स्टेप की जगा रैम बना दोगे तो हमको तो विकलांगता का ऐसास ही नहीं होगा, ह रहिना कि इन्वार्मेंट जो है, वो हमें विकलांग बनाता है, ना कि हमारी विकलांगता हमें विकलांग बनाती है पैरा एथलीट सुवर्णा राज लोकडाउन की दौरान भी घर में बेहद एक्टिव रहती है, यहीं उनके नौ साल के बेटे को भी अपनी माँ पर गर्व करने का सबब बनता है उसके लिए उसकी माँ ही उसका आदश है, सुवर्णा में मुश्किलों के आगे सरंडर तो कभी किया ही नहीं कठनाईयों की आँख से आँख मिलाकर अपने लक्ष को हासल करके ही दम लेना सुवर्णा को फौलाद बनाता है मैंने का आना कि बचपन की लाइफ और आज की लाइफ में बुद्जमीन आसमान का फरक है घर में कभी शादी से पहले कुछ मैंने चीजे सही भी है जैसे पापा जो है उनको लगता था वो थोड़ा पसंद नहीं करते थे और फिर मम्मी को भी लगता था कि यह मतलब में विकलांग थी एक तरह से बाकी भाई बैंसा बच्चे थे तो उनको पसंद ना होने का तरी जो वो था शायद उनका जो रवया था सोजने का वो यही था कि यह विकलांगा, शायद मैं पता नहीं इसकी शादी भी कर पाऊंगा, या आगे बढ़ भी पाएगी या नहीं, वो सकता है, वो हर माबाप के जहन में आता हो, लेकिन मुझे लगता है कि यह चीज कहीं न कई बच्छों के मन में निगेटिविटी भी फैला दे उसको पहले से प्यार मिलना बहुत जरूरी है, मम्मी ने काफी सपोर्ट दिया मुझे, कई बार सपोर्ट दिया है, मेरे घर में मरी मम्मी और मेरी भावी, सबसे जादा तो मैं अपनी भावी को करती हूँ, उन्होंने मुझे सबसे जादा सपोर्ट भी इसलिए दिया है कि उन्होंने भी मुझे कभी ये नहीं लखने दिया एक भावी आने के बाद मुझे ऐसा लगाई नहीं कि हाम मैं कहीं नहीं अलग हूँ उन्होंने मेरी पढ़ाई कभी छूटने निदी बीच में और हर चीज उन्होंने कंटेनी होती रही तो वंबी और भावी का बहुत सपोर्ट है मेरे दिने मुश्किलों से सुवर्णा का नाता बहुत पुराना रहा है उल्यों तो है ही लेकिए सुवर्णा राज ने हिम्मत नहीं हारी ऐसे हालात में जबकि सामाने लोग कठनाईयों के आगे घुटने टेक देते हैं, सुवर्णा ने आत्मबल के बूते कठनाईयों के पैर ही उखार दिये मदस्दे पर ऐसी शक्सियत को हमारा सलाम जिनके आगे मुसीबुतों के पहार खुद ही दरक जाया करते हैं कहते हैं माँ ही बच्चे की पहली अभिभावक और घर ही बच्चे का पहला स्कूल होता है और ऐसे में जबकि देश कुर्णा की कारण लोगडाउन है, समाज बंधनों में बदलाव के नए आयाम तै करने को बेताब है तो माँ की जब्मेदारी बेहत बढ़ी दिखती है, माई घर में अब ज़्यादा मस्रूफ हैं, क्यों आप खुद सुनिये मैं अपने बेटे को, मेरा एक बेटा है, मैं उसको भी सिखाती हूँ कि कैसे घर पे काम करना है क्योंकि वैसे तो टाइम नहीं मिलता था, बट वो छोटे-छोटे चीजों में मेरा कहीं कहीं पे help करता है तो उसे भी लगता है कि हाँ ये काम करना चाहिए और घर पे काम, ऐसे बच्चे समझते नहीं है जब स्कूल जाते है कि क्या होता है, तो वो समझता है कि हाँ ठीक है, काम तो बहुत होता है और वो छोटी-छोटी टॉपिक में मेरी help करता है और मैं भी उसे सिखाती हूँ कि ये नहीं कि ऐस बोई ही वो कुछ ना करें, वो छोटी-छोटी चीजों में मेरी help करता है तो ये ही Mother's Day special है, Everyday is Mother's Day एक special नहीं होता, तो Everyday is Mother's Day अच्छा, आपको लग रहा है, ये दो और ऐसा है, जिसमें हम और अपने बच्चों के जादा करीब, आप तो रहती हैं, लेकिन बच्चे भी और जादा करीब महसूस करते हैं हाँ, वो भी महसूस करते हैं, उन्हें हट चीज मतलब अभी क्या है कि online study हो रहा है, तो उसमें भी as a teacher भी हमारी रोल जादा हो गया है वैसे क्या होता था है कि हम homework करा रहे हैं, अभी क्या है कि अभी हम online classes में भी उनकी help करते हैं, फिर वो सारा जो work होता है वो भी कराते हैं काफी चीज है ऐसी छोटी-छोटी है जो ज्यादा पास ले आती है, जैसे अभी क्या है कि outdoor activity भी नहीं हो रही है, तो indoor activities हो रही है, गेम्स हैं, छोटे-छोटे जो गेम्स हम अपने बच्पन में खेलते थे अब हम उनको करा रहे हैं जो हम लोग पेपर पर गेम्स पहले करते थे तो बच्चों को तो अभी नहीं था उसका रूटीन तो अब हम उसको करा रहे हैं कि छोटी-छोटी चीज़े सीख रहे हैं मैं करोना को लेकर यही मैसेज देना चाहूंगी कि जो गौर्मेंट ने रूल बनाए हैं उनको फोलो करें अगर उनको फोलो करेंगे तो अच्छा रहेगा बेनेफिट है सोशल डिस्टेंसिंग रखें और साफ सफाई रखें और यह जो इतनी लंबी क्यों हो जाती हैं प्लीज इसे इग्नॉर करें चीज़े अभी जैसे थोड़ा-थोड़ा लोगों ने रिलेक्स लेना स्टार्ट कर दिया है कि बाहर निकल रहे हैं तो उसका नाजाएस बाता ना उठाएं उसे फॉर दायरे में लेकर चलें सोशल डिस्टेंसिंग रहे हैं यह फीक अच्छी तस्वीर और कह सकते एक अच्छा वक्त बीट रहा है बच्चों का मां के साथ क्यूंकि मां तो हमेशा ही बच्चों के करीब हमेशा रहती है लेकिन बच्चे कैसे मेरे दो बेटे हैं छोटा वाला काफी हल्फुल है मेरे लिए वह हमेशा कुछ न कुछ मेरे आगे पीछे घूमता रहता है कैसे वह एल्प करें कल इन फेक्ट उसने मेरे साथ मिलके केक बनाया है तो मैंने उसकी वीडियो भी रिकॉर्ड करी थी उसकी मैं को देजा तो मैं भ बड़े वाले को भी मैंने अपनी ड्यूटी समझा रखी है वो भी मेरी बहुत अच्छे से हल्प करता है और रही बात घर में मन लगाने की तो हम लोग सब लूडों खेलते हैं कैरम खेलते हैं इस सब में इन्वाल्ब रहते हैं हमेशा और आजकल एक गेम और आगया तंब हमारी है कि वो खेल नहीं पा रहे बाहर जाके क्योंकि मेरा कभी कभी बड़ा बेटा भी बोलता है कि मैं मैं एक वाक लेका रहा हूं मैं बहुत दिन से बंद हूं मैं काफी दिन हो गए उन सब को भी बंद की हुए तो मैं उनको भी समझ पारी कि हम लोग काम में पूछा हो गए पर बच्चे हमारे से पढ़ रहे हैं पर रहे हैं उनको गेम भी नहीं दे सकती में खेलने जादा क्योंकि वह एक तो ऑल्रड़ी वह स्क्रीन से खेल रहे हैं तो उनके लिए भी बहुत मुश्किल हो जाती है हमें मैनेज करना पड़ता है कि बच्चे हमारे जाधा और हम लोग एक दूसरे के साथ और जच्छा हमेशान एक पिar वर्हस्क्राएं वर्हस्कर सब्सक्रावरीख नको पता नहीं चलता था हैं हम उनके क्या करते हैं कैसे खाना बनाते हैं तो ये सब उन्हें समझ में आ रही यह सब चीज़े और आप इस बार वेसेज और देना चाहेंगे बच्चों के लिए और माँ के लिए भी आभी कई हैं कि कई लोग अपस बोला रहे हैं यह मुष्किल भड़ा वक्त है बहुत जादा हमारे लिए भी जो घर में बंद हैं अगर आप दूर हैं तो सपोर्ट कीज हो जाए तो हम लोग सब आपस में मिल सकते हैं तो बस कुछ देर और संभालो अपने आपको ऐसे ही इसे ऐसे ही अच्छे से रहो ताकि यह वक्त बुड़ा दूर हो जाए हम लोग आपस में फिर मिल सकें थोड़ा और टाइम के लिए पत्मी के से बहुत एक पेशिंस भी ब हम चिर जाते हैं क्योंकि हमारे उपर बहुत बर्डेन होई है काम का तो मुश्किल तो आती है फिर हम मैनेज कर लेते हैं क्योंकि मैनेज करना ही पर लेगा और हमारे पास कोई आप्शन है नहीं अभी तो करना पर जाता है कभी कभी चिर तो होती है बहुत मचती है चिर फि लिकिर वो मा ही क्या जो सेवा से ठक जाए प्यार करना कोई तुम से सिखे तुम ममता के मूरत हो और ऐसी ही कुछ ममता के मूरत इस वक्त हमाए साथ मौजूद है जो सिर्फ अपने बच्चों के लिए ही नहीं बलकि इस देश में लोगों के लिए भी आगे आ रही है उन बच्चों का भी खाल रख रही है जो इस कोरोना के वजह से शायद भूखे होंगे परिशान होंगे उनकी भी देखवाल ये कर रही है इन ममता के मूरत से हम बाचीत करते हैं मैं बता चाहूंगे मैं नमा नीता है नीता परजापती और मैं सिक से वेन्यों की नियवासी हूं हाँ जैसे कि कुरोना चल रहा है लोगड़ॉन भी है कापी लोग का काम भी छुट गया है और लोग को प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं तो उसके रिगारें हमने अपने वॉलिंटियर्स हैं और उस टीम के थुरू हम अपने रेजडेंस से हम ड्राइ राशन इखटा करते हैं और जितने भी नीडी पीपल है जो हम तक ड्रैक्ट आते हैं उनको देते हैं और साथी साथ अगर हमें पुलिस का भी कॉल आता है कि उनको भी राशन का नीड़ है तो है क्योंकि घर की भी कई सारी दिमेदारियां होती है आपके ओपर इतनी पार ऐसा होता है कि मुझे मुझे लंस टाइम की टाइम बाहर आना होता है मेरा बचा वेट कर रहा होता है कि मिया खाना कब बनेगा मेरे हजमन का तो उनकी वैसे मैं सारे काम कर बाती हूं बहुत है कि हम काम करें पर लाइफ में हर तरह की निगेटिविटी हर तरह की सुझाव हर तरह की विचार हर एक को फेस करने पड़ते हैं बट कहते हैं कि सच्चा योद्धा वाई है जो हर चीज़ को इग्णोर कर आगे बढ़ता जाए तो हमारा भी एही मूव है कि हां ठीक है दस दिसक्स किया तो हम नहीं सोचा कि अब हम जो हमारे पास डारेक्ट लोग राशन लेने आएंगे एक ही फैमिली में ज्यादा राशन ना जाए उसके लिए हम उनको रिक्वस्ट कर रहे हैं कि आप अपना अधार कार्ट ले कि इससे यह होगा कि हमें कंपर्म हो जाएगा कि एक फैमिली का मेंबर है वो दूसरी फैमिली का मेंबर सुर्ण राशन एक खटा नहीं हो पाएगा एक जगह अच्छा आप यह बहुत लोगों के अंदर नेगेटिविटी बहुत जादा घर कर गई है ऐसे लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे और खास करके है ऐसा नहीए कि हम पहली बार फेस कर रहे हैं हमारे जो पूर्वेज है हर चीज में नेगेटिविटी होती है कुछ भी अच्छा काम होगा तो जब तक नेगेटिविटी नहीं होगी तब तक आपको मॉठिवेशन भी मिलेगा जब तक हुमारा क्रिटिशिम नहीं होगा हम सिखेंगे भी नहीं कि हमें अच्छा और करनाचाहिए तो मुझे लगता है अच्छे काम के लिए क्रिटिसाइज करने वाले भी होने चाहिए माव को ईश्वर का अप्तार यू ही नहीं कहा जाता कोरोना किश बीदा में माय एपरेंट पहन कर हॉस्पिटल्स में फ्रंट पर रहकर महमाली से मकाबला कर रही है मानता की सीवा कर रही है वो भी अपने कलेजे पर पत्थर रख कर क्योंकि कोरोना की खिलाफ जंग में हत्यार उठाए तो फिर घर से घरवारों से इनका संपक रही नहीं पाता वह जो अपने पच्टों से मिल कर रह रहे हैं हम सारी माताओं को सारी महनो concept को अंपने क्शाफ तो को आप बहुत भूधर क करे हैं कि हुआ है रहे हैं कि यहां रहेंके वह था कि महहने कर रहे हैं और पेशेहंक्त से पाता बेट बहुत नहीं चाहते हैं तालखन कोई भी रहा हो युक कोई भी हुआ हो इत्यास कभी कभी लिखा गया हो माओं के आचल नहीं उसे चाया दिये उसके इरादों नहीं पुरंदर दिये माँ की कोक नहीं सिकंदर पैदा किये कालिदास ने कीर्स तक हर्मान से हरिकुल्स तक सत्यूक, त्रेता, याद्वापर और अब कल्यू मा की महिमा कभखान पूरा हो ही नहीं सका है कैमरामेन सुमित और सहयोगे शिप्त्यागी के साथ दिपाली शुकला जनतंत टीवी क्योंकि मा है तुझ जहां है ये जमी है, ये आसमा है मा शब्द की समय, परिभाशा और इसकी आनत महिमा को आज तक कोई शब्दों में पिरू ही नहीं पाया महा भारत सरी का महा काव्य लिखने वाले महर्शी वेद व्यास ने मा की महिमा का बखान कुछ इस तरह किया है नास्ती मात्रसमा च्छाया नास्ती मात्रसमा गतिह नास्ती मात्र समाम त्रान, नास्ती मात्र समा प्रिया अर्थात माता की समान कोई छाया नहीं, माता की समान कोई सहारा नहीं माता की समान कोई रक्षक नहीं और माता की समान कोई प्रिया नहीं मा की चरणों में सर्वस समर्पन झाल झाल